जब stree 2 का अनाउंसमेंट हुआ था, किसी ने दूर दूर तक सपने में नहीं सोचा होगा ये फिल्म बाहुबली 2 के रिकॉर्ड के सिर्फ पास नहीं उसको तोड़कर रख सकती है। हिला डाला ना, लेकिन ये सच होने वाला है दोस्त। ट्यूसडे को stree 2 ने जो नंबर क्रॉस किया है box office पे, उसके बाद कुछ भी नामुमकिन नहीं है। जवान का पाँच सौ चौरासी करोड़, गदर का पाँच सौ पच्चीस करोड़, पठान का पाँच सौ चौबीस करोड़ और बाहुबली 2 का पाँच सौ ग्यारह करोड़, इवन Animal Ranbir का पाँच सौ पाँच करोड़, अब कुछ भी सेफ नहीं रह गया है। दो हज़ार चौबीस में इतिहास लिखा जाएगा जब stree 2 Bollywood की हिस्ट्री में पहली फिल्म बनेगी जो छह सौ करोड़ क्लब की शुरुआत करेगी। गारंटी मैं देती हूँ आपको। एक वर्किंग डे पे, वो भी हॉलीडे के तुरंत बाद, श्रद्धा मैडम की फिल्म इतना पैसा कमाती है जो फाइटर और कल्कि की हिंदी ओपनिंग से भी बड़ा है। अब आप खुद अंदाजा लगा सकते हो, स्त्री सिर्फ रिकॉर्ड्स तोड़ने नहीं आई है, वो खुद अपने नए रिकॉर्ड्स बनाने आई है जिसका पीछा बाकी लोग करेंगे। मुद्दे की बात यह है, फिल्म का collection छठवें दिन पूरे सत्ताईस करोड़ आया, माने अक्षय कुमार की सरफिरा से ज्यादा और अजय देवगन की औरों में कहाँ दम था का दुगना। स्टारडम जो शब्द है उसका डेफिनेशन हमेशा के लिए बदलने को stree 2 का नाम अब बॉलीवुड की हिस्ट्री में लिखा जा चुका है, कोई इसको मिटा नहीं सकता। ना कोई सरनेम ना कोई एक्टर, सिर्फ कंटेंट सिनेमा का सबसे बड़ा सुपरस्टार होता है। हॉरर, कॉमेडी, फैमिली तीनों कैटेगरी में stree 2 ने टॉप किया है। Ranbir Kapoor को इस जनरेशन का लास्ट सुपरस्टार मानते हैं कुछ लोग। Animal में बंदे ने सब कुछ फाड़ के रख दिया था, दो हज़ार तेईस की सबसे बड़ी फिल्म थी वो। लेकिन होश उड़ जाएंगे आपके ये सुनकर कि रणबीर की पॉपुलर फिल्म ब्रह्मास्त्र, उसका life time business in India सिर्फ छह दिनों में पार कर दिया है shraddha kapoor ने। अगर आपके दिमाग में ये बात घूम रही है कि stree 2 तो सीक्वल है ना, जबकि ब्रह्मास्त्र तो पार्ट वन था, उसका पार्ट टू आएगा तब बात करेंगे। तो बॉस, बॉलीवुड से निकलने वाला सबसे बड़ा फैमिली मूवी सीक्वल दृश्यम टू, जिसकी हर किसी ने तारीफ की थी, उसका लाइफ टाइम बिजनेस दो सौ चालीस करोड़ भी स्त्री के सामने बच्चे जैसा है। अगर पॉपुलैरिटी की बात करोगे तो सलमान खान की टाइगर थ्री बॉस इससे ज्यादा पॉपुलर सीक्वल तो कोई नहीं है, लेकिन इस वक्त जब आप ये वीडियो देख रहे हो, टाइगर थ्री का लाइफ टाइम बाय बाय। सिर्फ छह दिनों में stree 2 का बिजनेस पूरे दो सौ सत्तर करोड़ हो चुका है नेट फिगर्स में, जबकि ब्रह्मास्त्र की गाड़ी दो सौ सरसठ करोड़ पे ब्रेक लगा के फुल स्टॉप हो गई थी। और जब इस collection के साथ आप वर्ल्ड वाइड नंबर जोड़कर देखोगे ना, तो stree 2 का मीटर साढ़े तीन सौ करोड़ से भी पार चला जाएगा इन ग्रॉस फिगर्स। छह दिनों में ऑलमोस्ट तीन सौ सत्तर करोड़, बाप रे बाप, ये तो किसी ने दूर दूर तक नहीं सोचा था। लोग अंदाजा लगा रहे थे लाइफ टाइम collection शायद दो सौ करोड़ के आसपास हो जाएगा जैसे तैसे। ये नंबर बहुत ज्यादा स्पेशल इसलिए है क्योंकि बजट बाकी सारी मूवीज के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से भी कम होगा, इसलिए प्रॉफिट डबल से ज्यादा होगा। आप हैरान रह जाओगे ये सुनकर कि स्त्री ने सिर्फ छह दिनों में एक करोड़ से ज्यादा टिकट्स बेच दिए हैं। दो हज़ार चौबीस में सिर्फ पांच फिल्मों ने ये काम किया था, वो भी लाइफ टाइम रन में। कल्कि two eight nine eight AD जिसमें प्रभास का स्टारडम था, हनुमान जिसका कंटेंट स्पिरिचुअल था, fighter Hrithik Deepika Siddharth Anand factor, Manjummel boys Malayalam cinema की हिस्ट्री बदलने वाली फिल्म, और इनके बगल में खड़ी है stree 2 सिर्फ अपने नाम के दम पर पब्लिक पावर। लेकिन पता है, इतना सब कुछ अचीव करने के बाद भी काफी लोग ऐसे होंगे जो stree 2 की सक्सेस को स्पेशल मानने से मना कर देंगे। काफी जगह पे तो ये पंगा चल रहा है कि shraddha kapoor को फिल्म की सक्सेस का क्रेडिट क्यों दिया गया, rajkummar rao का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा है। शायद नोटिस कर लिया होगा आपने, बड़े बड़े पीआर पेजेस हैं जो बॉलीवुड के, वो बिना shraddha kapoor के पोस्टर डाल रहे हैं stree 2 के collection अपडेट में।
अंदर की खबर वैसे बताऊं आपको, श्रद्धा बिफोर stree 2 इनको काफी बड़े बड़े लोगों ने ब्लैकलिस्ट कर रखा है अपनी मूवी से, रीजन आप सब जानते हो ऑलरेडी। उसके बावजूद अगर छह साल बाद किसी फीमेल सेंटर्ड फिल्म से श्रद्धा हिस्ट्री लिख रही हैं तो काफी लोग शॉक्ड रह गए हैं। ये है पब्लिक का पावर दोस्त। अभी तो और जलील होना बाकी है क्योंकि stree 2 से कम्पीट करने के लिए कोई भी बड़ी फिल्म ना तो अगस्त और ना ही सितंबर में रिलीज होने वाली है। 6 सितंबर को इमरजेंसी, जो खुद इमरजेंसी मोड में है, आफ्टर रिलीज डेट में हेर फेर और बकिंघम मर्डर्स करीना कपूर वाली ओटीटी फिल्म ज्यादा लग रही है। आलिया भट्ट का कमबैक जिगरा से होगा 11 अक्टूबर को, लेकिन अभी रिलीज डेट चेंज होने के चांसेस हैं, प्लस फैमिली ऑडियंस उसमें कम इंटरेस्टेड होगी। इवन अक्टूबर में टक्कर का मुकाबला तब शुरू होगा जब दिवाली पर भूल भुलैया 3 और सिंघम 3 जैसी मूवीज रिलीज होंगी, उससे पहले जीरो कंपटीशन। भूल भुलैया या फिर सिंघम दोनों को stree 2 के हिंदी collection को किसी भी तरीके से बीट कर पाना काफी मुश्किल होने वाला है बॉस। हो सकता है वर्ल्ड वाइड collection में जैसे तैसे मुकाबला कांटे का कर दिया जाए, लेकिन नेट फिगर्स में इंडियन collection stree 2 का अनटचेबल होगा। 500 करोड़ क्लब में stree 2 की एंट्री 1000% पक्की है क्योंकि इस हफ्ते के बाद फिल्म 400 करोड़ से बहुत आगे खड़ी होगी सिर्फ हिंदी collection में नेट फिगर्स। अगले हफ्ते जन्माष्टमी से फिर दोबारा गाड़ी फुल स्पीड में शुरू होगी और 600 करोड़ क्लब की तरफ shraddha kapoor अकेली चल पड़ेंगी इतिहास बदलने के लिए। Highest grosser of the year का टाइटल जल्दबाजी में stree 2 को मत दीजिए क्योंकि highest grosser of Hindi cinema in history का टाइटल डिजर्व करती है फिल्म। वेट कर लो बस। अब ये फैसला मैं आप पर छोड़ देती हूँ कि stree 2 की सक्सेस का क्रेडिट एक्चुअली में किसको मिलना चाहिए, फिल्म को, एक्टर्स को या फिर पब्लिक को। जवाब देकर जरूर जाना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.